I know यार आप काफ़ी सारा वीडियो देख लिए होंगे जिसमें आपको सिखाया जाता है कि कैसे आप स्नैपसीड ऐप की हेल्प से कुछ इस तरीके की फोटो एडिट कर सकते हो। लेकिन गाइज वो वीडियो इतना लंबा हो जाता है फिर भी आपको समझ में नहीं आता है। लेकिन ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ें बताया है। तो भाई यूट्यूब पे आपको कहीं भी ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी, आप बिल्कुल ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखना, वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है। So without any further delay guys let get started.
हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। Then इस फोटो को आप देख पा रहे हो ये बिल्कुल नॉर्मल फोटो है। Then इस फोटो को यहाँ सेंड पे क्लिक करके ओपन कर लेंगे स्नैपसीड ऐप के अंदर, ठीक है। तो गाइज मेरे पास स्नैपसीड ऐप ये रहा, मैं स्नैपसीड ऐप के अंदर इस फोटो को ओपन कर लिया हूँ। अगर आपकी भी फोटो स्नैपसीड ऐप में ओपन हो जाए तो then आपको इस पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ ट्यून इमेज पे क्लिक करना है। यहाँ से गाइज आपको एम्बियंस को सबसे पहले आपको बढ़ा देना है, लगभग आपको 56 कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से गाइज आपको शेडोज को बढ़ा देना है, शेडोज को लगभग प्लस सेवनटीन के आसपास रखना है। Then इसको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब गाइज अपनी फोटो को जूम करके हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। तो गाइज फोटो के अंदर ना लाइट के करेक्शन जो है यहाँ पे फिनिशिंग हो चुकी है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। Then guys अब आपको इस पेंसिल वाले आइकॉन पे दोबारा क्लिक करना है, ठीक है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से ड्रामा वाले ऑप्शन पे जाना है। Then इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ फिल्टर स्ट्रेंथ को लगभग आपको फिल्टर स्ट्रेंथ को प्लस वन साइड रख लेना है, ठीक है। यहाँ सेचुरेशन आप देख पा रहे हो लगभग इतना है, तो सेचुरेशन को प्लस माइनस ट्वेंटी एट रख लेंगे। Then यहाँ से डन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब गाइज आपको यहाँ से एडिट स्टैक वाले बटन पे क्लिक करना है, व्यू एडिट्स पे क्लिक करना है, then drama पे। अब गाइज आपको ये बीच के पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक कर लेना है। अब इस अप एरो को आपको हंड्रेड कर लेना है और फोटो को जूम करना है। फोटो को जूम कर लेने के बाद कुछ इस तरीके से आपको सिर्फ अपने स्क्रीन पे इसको चलाना है, ठीक है। जिस तरीके से मैं चला रहा हूँ गाइज सेम आपको वैसे चलाना है। अगर आपको अपने स्क्रीन पे चलाने में मतलब दिक्कत आती है थोड़ा बहुत, तो आप एक टूल है उसका यूज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे ये आई वाला ऑप्शन है, इस पे आप जस्ट क्लिक कर देना। Then आप जहां जहां पे चलाओगे ये विजिबल होता जाएगा, मतलब ये आपको क्लियर साफ साफ दिख जाएगा कि आपने इफेक्ट को कहाँ पे चलाया और कहाँ पे नहीं चलाया है। तो इससे क्या होगा कि आप बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इफेक्ट को जो है अपने स्किन पे चला पाएंगे, ठीक है। याद रहेगा ये आपको अपने फेस पे चलाना है एंड आपको हैंड पे चलाना है, बाकी आपको बैकग्राउंड वगैरह और क्लॉथ्स वगैरह पे बिल्कुल नहीं चलाना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से गाइस हम पूरे हैंड पे इसको चला लेते हैं। आप देख पा रहे हो कि हैंड को मैंने कवर कर लिया एंड फेस को भी कवर कर लिया, ठीक है। इतना हो जाने के बाद गाइस हम लेग पे भी थोड़ा बहुत चला देते हैं जहां जहां पे रह गया है। कुछ इस तरीके से सिंपल से आपको एक बार कवर कर लेना है। बाकी आप देख पाओगे कि सारा स्किन जो है वाइट हो जाएगा, गोरा हो जाएगा। जैसे आप इस आई वाले ऑप्शन का ऑफ करोगे, ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। लेकिन गाइज इसके साथ साथ ना हमारा लिप्स का भी कलर काफ़ी ज़्यादा फेड हो गया। तो इस चीज़ को सही करने के लिए यहाँ से हम डाउन एरो को जीरो कर लेंगे, then photo को जूम करेंगे। जूम करने के बाद कुछ इस तरीके से ये हम कुछ इस तरीके से इस पर क्लिक कर देंगे, मतलब ऐसे हम यहाँ चला देंगे, ठीक है, सनग्लास पे।
Then photo को और जूम करेंगे एंड ऐसे गाइज आपको अपने लिप्स पे चला देना है, ठीक है। अब आप एरो को हंड्रेड करके आपको साइड साइड से ऐसे चला देना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि अभी फोटो जो है कितना ज़्यादा मस्त लगने लग गया। एंड अब आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है एंड यहाँ से देख पा रहे हो कि फोटो हमारी कुछ इस तरीके की दिख रही है। अभी हम बैक करेंगे एंड गाइज अब आपको ड्रामा, अब आपको पोर्ट्रेट वाले ऑप्शन का यूज करना है। पेंसिल वाले आइकॉन पे आना है, यहाँ आपको एक पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, जस्ट आपको पोर्ट्रेट पे क्लिक कर लेना है। पोर्ट्रेट पे जैसे आप क्लिक करोगे आपको यहाँ स्मूथ टू को सिलेक्ट कर लेना है एंड फेस स्पॉटलाइट को बिल्कुल जीरो रख लेना है। स्किन स्मूथ को लगभग आपको यहाँ ट्वेंटी फाइव के आसपास रख लेना है, आई क्लैरिटी बढ़ा देना है एंड आपको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब गाइस देख पा रहे हो फोटो, ये देखो बिफोर एंड ये देखो आफ्टर। अब गाइस आपको कुछ भी काम इसमें नहीं करना है, जस्ट आपको यहाँ शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करना है एंड इस फोटो को आपको लाइटरूम ऐप के अंदर ओपन कर लेना है, ठीक है। तो अभी हम इसको ऐड टू एल आर कर लेते हैं। Add to L R guys हमने कर लिया। अब ये फोटो लाइटरूम ऐप के अंदर ऐड हो चुकी है। एंड गाइज अब वाला जो स्टेप है ना, इसको आप बिल्कुल मिस मत करना, नहीं तो आप अपनी फोटो को ना एक सिंपल तरीके से भी एडिट नहीं कर पाओगे, इसलिए आप बिल्कुल ध्यान से देखो, ये स्टेप सबसे मेन है। अब गाइज आपको लाइटरूम ऐप के अंदर आ जाना है। लाइटरूम ऐप के अंदर आने के बाद यहाँ ऑल फोटोज़ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो है आपकी फ़ोटो ऐड हो गई रहेगी। आपको साथ ही साथ ये वाला प्रीसेट डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको नहीं पता प्रीसेट कैसे डाउनलोड करते हैं, जस्ट आप गूगल में जाना, सर्च करना Aarya Editz डॉट कॉम, उसके बाद इस प्रीसेट का नाम लिख देना blue and brown tone preset. बस आपको ये करके सर्च कर लेना है। Then इस प्रीसेट को आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके आपको लाइटरूम ऐप के अंदर ओपन कर लेना है। अब आपको इस थ्री डॉट की आइकॉन पे क्लिक करके जस्ट आपको कॉपी सेटिंग पे क्लिक करके सेटिंग को कॉपी कर लेना है। अब इस प्रीसेट की सारी सेटिंग जो है कॉपी हो चुकी है, लेकिन बहुत सारे लोग गलती यही कर देते हैं ना कि प्रीसेट की सेटिंग कॉपी करके पेस्ट कर लेते हैं और उन लोगों को लगता है कि हमारा एडिटिंग हो गया, और बहुत सारे लोग यहीं पे मिस्टेक कर जाते हैं। बट ऐसा नहीं है भाई, आप वीडियो को पूरा देखो। जस्ट आपको अपनी फ़ोटो के अंदर आना है कुछ इस तरीके से एंड अब आपको थ्री डॉट की आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ से गाइज आपको पेस्ट सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आपकी फ़ोटो ओवरऑल कुछ इस तरीके की एडिट हो जाएगी, लेकिन अभी भी हमारी फ़ोटो कंप्लीट एडिट नहीं हुआ है। आप देख पा रहे हो हम फोटो को आपको जूम करके दिखा रहे हैं, ये देखो ये वाला पार्ट जो है ना ये ऐसे ही रह गया, जबकि हमें इसको भी ऐसा सी एन टोन में कन्वर्ट करना है, ब्लू टोन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो ब्लू टोन में कन्वर्ट करने के लिए गाइज आपको जाना है इस वाले आइकॉन पे, ये कलर का आइकॉन है, कलर वाले आइकॉन पे। Then आपको मिक्स टूल के अंदर जाना है। अब गाइज आपको ये येलो कलर लेना है एंड इसकी कुछ इस तरीके से ह्यू को राइट साइड की तरफ कर देना है, ठीक है। जैसे आप ह्यू को राइट साइड की तरफ करोगे आपकी फ़ोटो के अंदर ना पूरा ऐसे ब्लू टोन आ जाएगा। अब आपको ये वाला कलर सेलेक्ट करना है, ये ऑरेंज कलर है जो कि हमारे स्किन का कलर होता है। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपल से यहाँ पे इसका सेचुरेशन जो है सिक्सटी टू है माइनस, तो इसको हम थोड़ा सा जो है और सेचुरेशन कम कर लेंगे, ठीक है। माइनस सिक्सटी टू है तो इसको हम लगभग माइनस सिक्सटी फोर कर लेंगे। माइनस सिक्सटी फोर मैंने कर लिया।
अब गाइस अपनी फ़ोटो को आपको जूम करके दिखा रहे हैं, ये देखो। अब आपको सिंपल से इसकी ह्यू को जो है ना थोड़ा सा राइट साइड की तरफ रखना है एंड ये रेड वाला कलर है, इसका सेचुरेशन थोड़ा सा कम कर लेंगे, लगभग माइनस ट्वेंटी टू। एंड अब देख पा रहे होगा इसकी फ़ोटो देखने में भी काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है एंड कलर भी फोटो के अंदर अच्छे तरीके से आ गया है। लेकिन अभी भी इस फोटो के अंदर बहुत सारी चीज़ें करनी बाकी है। अब आपको ये ग्रीन वाले कलर के अंदर आना है एंड इसका लुमिनेंस ना थोड़ा सा कम कर लेना है, लगभग आपको माइनस फाइव कर लेना है। अब येलो वाले कलर के अंदर आना है एंड इसका भी लुमिनेंस लगभग आपको माइनस एट कर लेना है। देन आपको सिंपल से डन पे क्लिक करना है। अब आपको इस इफेक्ट्स वाले आइकॉन पे आना है। इस पे आने के बाद देख पा रहे हो कि टेक्सचर का, अ, मतलब टेक्सचर, टेक्सचर 27 है एंड क्लैरिटी 36 है। तो टेक्सचर और क्लैरिटी दोनों अगर ज़्यादा बढ़ी रहेगी तो हमारी फ़ोटो की क्वालिटी ना बहुत ज़्यादा देखने में तो लगेगी बढ़ जाएगी, लेकिन ये फ़ोटो क्वालिटी बहुत ज़्यादा हद तक लॉस हो जाती है। तो क्लैरिटी को हम कम कर लेते हैं क्योंकि ऑलरेडी टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा है, तो लगभग हम इसको इतना रखते हैं। अब गाइस डी एच देख पा रहे हो 23 है तो इसको हम लगभग 19 के आसपास रखेंगे एंड विग्नेट माइनस नाइन है, ये सही है। मिड पॉइंट को थोड़ा सा और माइनस कर लेते हैं, लगभग आपको 46 के आसपास रख लेना है मिड पॉइंट को। देन गाइज अब आपको इस टूल के अंदर चलना है, डिटेल वाले टूल के अंदर। यहाँ आपको शार्पनिंग को बढ़ा लेना है, लगभग आपको फोर्टी, 40 के आसपास बढ़ा लेना है। देन यहाँ से नॉइज रिडक्शन बढ़ा लेंगे 32। आप देख पा रहे हो कि आपका फेस भी अच्छे तरीके से, बिल्कुल अच्छे तरीके से स्मूथ हो जाएगा जैसे आप नॉइज रिडक्शन को बढ़ाओगे। आप देख पा रहे हो कि अभी फोटो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने लग गया। अब आपको यहाँ कलर नॉइज रिडक्शन भी बढ़ा लेना है ताकि कलर में जो भी नॉइज हो वो सारा कैंसिल हो जाए। देन यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेंगे, यहाँ डिटेल्स को बढ़ा लेना है, डिटेल्स और स्मूथनेस दोनों बढ़ा लेना है, ठीक है। अब गाइस आपको इस पर क्लिक करना है ऑप्टिक्स वाले बटन पे एंड इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। अब गाइस आप फोटो को देख पाओगे, ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। तो देख पा रहे हो कितने गजब तरीके की एडिट हो गई है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं हमारा सनग्लास का कलर दोबारा वही चाहिए तो आप ब्लू कलर के अंदर आना है एंड सिंपल से इसको बढ़ा लेना है ऐसे, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर ना कैसा कलर आ गया, लेकिन मेरे ख्याल से गाइज ये वाला कलर जो है थोड़ा सा ब्लैक टोन फोटो के अंदर ना काफ़ी मज़ा आ रहा है देखने में भी। एंड थोड़ा सा हम इसको कर लेते हैं कम लुमिनेंस को, आप देख पा रहे हो लगभग इतना, एंड इसको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेंगे। अब गाइज फोटो देखने में भी काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रही है एंड सिंपल तरीके से एडिट भी हो गई। अब आपको यहाँ से सेव टू डिवाइस कर लेना है फोटो को, यहाँ सेव टू डिवाइस कर लेते हैं। अब गाइज हमारी फोटो हमारी गैलरी के अंदर सेव हो चुकी है। सो काफ़ी ज़्यादा आसान सा ट्यूटोरियल था गाइज। आई होप आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। So I will see you in the next video guys, love you all, take care, bye bye.